तो गाइस अगर आपने भी अपने पैसे Online Fraud में कहीं ना कहीं गंवा दिए हैं तो आपके जो पैसे हैं वो आपको 10 दिनों में वापस मिल जाएंगे। अब ये चीज़ मैं नहीं कह रहा हूँ, ये जो गाइडलाइंस आई हैं वो ऑफिशियली आई हैं आरबीआई की तरफ से और इसी के बारे में हम लोग आज बात करने वाले हैं। और गाइस जो लोग बोलते हैं कि भाई एक बार ही पैसा जाने के बाद वापस आ ही नहीं सकता है, तो मैं यहाँ पे आपको ढेरों स्क्रीनशॉट दिखा सकता हूँ जिन लोगों के पैसे वापस आए हैं मेरी वीडियोस को देखने के बाद। और इसके अलावा आप जाके मेरे कमेंट्स भी चेक कर सकते हो पेमेंट्स वाली video पे, वहाँ पे भी आप लोगों को कमेंट्स मिल जाएंगे कि भाई लोगों के पैसे रिटर्न हुए हैं। तो उन लोगों में और आप लोगों में थोड़ा सा यही फ़र्क होता है कि वो लोग वीडियोस को अच्छे तरीके से देखते हैं, समझते हैं, फिर चीज़ों को अप्लाई करते हैं। और आप लोग क्या करते हो, video को स्टार्ट करते हो, बीच में लगाया और उसके बाद स्किप किया, उसके बाद एंड लेके गए और आप लोगों को लगता है कि हाँ भाई हमें सभी चीज़ें आ गई और उसके बाद हम भी अपने पैसे वापस करवा लेंगे। तो मैं एक ही बात बोलना चाहूँगा गाइस, video को पूरा देखा करो, स्किप मत किया करो, because यहाँ पे पैसों का मामला है तो आपके भी पैसे आपको रिटर्न मिल जाएंगे। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले एक बात और बोलना चाहूँगा कि गाइस video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, व्हाट्सएप, मतलब जहाँ पे भी आप करना चाहते हो कर सकते हो, because इससे जिन लोगों के पैसे Online Fraud में चले जाते हैं उनके पैसे उन्हें रिटर्न मिल जाएंगे। तो और अगर आप हमारे चैनल पे नहीं हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो और video पसंद आती तो video को लाइक कर दीजिए। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस आरबीआई की तरफ से जो गाइडलाइन आई है उसके अकॉर्डिंग अगर आपके साथ कोई Fraud हो जाता है और उसके पैसे आपको 10 दिनों के अंदर वापस मिल जाएंगे। कैसे, उसके लिए आपको कुछ करने पड़ेंगे स्टेप्स को फॉलो। अगर मैं आपको बताऊं, अगर आपके साथ कोई Fraud हो जाता है तो उसकी कंप्लेन आपको 3 दिन के अंदर कंप्लेंट रजिस्टर करवानी होती है। अगर आप 3 दिन के अंदर कंप्लेंट करवाते हो तो आपका 0 रुपया भी नहीं लगेगा, जितने पैसे आपके Fraud हुए होंगे वो सारे पैसे वापस आपको मिल जाएंगे। सपोज़ आपके साथ 1 लाख का Fraud हुआ है तो आपको 1 लाख वापस हो जाएगा, सपोज़ 50,000 का हुआ है तो 50,000 वापस हो जाएगा। अगर आप डिले करते हो यानी कि 3 दिन के बाद कंप्लेंट करवाते हो, यानी कि चौथा दिन जब लग जाएगा, चौथे दिन से लेकर सातवें दिन के बाद अगर आप कंप्लेंट करवाते हो तो वहाँ पे आपका 25,000 रुपये कटेगा, 25,000 रुपये कटेगा। मान लो कि आपके साथ 1 लाख का Fraud हुआ है तो 1 लाख में से आपको 75,000 रुपीज़ वापस मिलेंगे, 25,000 वो लोग काट लेंगे और उतना पैसा आपको रिटर्न मिल जाएगा। अगर आपके साथ 25,000 का Fraud हुआ है तो फिर शायद ही आपको कुछ वापस हो, उसके बारे में अभी क्लियरली मेंशन नहीं किया गया। अब कई लोगों के माइंड में ये भी क्वेश्चन रहेगा कि भाई बैंक उन पैसों को कहाँ से रिटर्न करेगा, क्योंकि वो ऑलरेडी हैक हो चुके हैं या फिर कोई और निकाल के ले गया है। तो मैं आपको बता दूं कि बैंक्स के पास एक इंश्योरेंस होता है, अगर कोई Online Fraud या साइबर Fraud होता है तो बैंक्स उन साइबर Fraud के रिलेटेड मतलब अपना जो इंश्योरेंस है वो क्लेम करते हैं, उसके बाद आपका जो पैसा आपको रिटर्न हो जाता है। अब ये सभी चीज़ें मैं अपनी तरफ से बना के नहीं कह रहा हूँ, ये सभी चीज़ें जो हैं वो आरबीआई की तरफ से ऑफिशियली हैं। अब आरबीआई की गाइडलाइंस और इसके अलावा जो न्यूज़पेपर में आर्टिकल्स वगैरह आते हैं वो लिंक आपको मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। अगर आपको हिंदी या इंग्लिश आती है तो दोनों लैंग्वेज में आपको दे दूँगा, आप अच्छे से एक बार उन्हें भी पढ़ लेना और उसके बाद आप कंप्लेंट वगैरह करवा सकते हो और आपके जो पैसे हैं वो डेफिनेटली आपको रिटर्न हो जाएंगे। तो अब हम लोग बात करते हैं कि इसकी कंप्लेंट कैसे करवानी है। तो जब भी आपके साथ कोई Fraud हो जाता है तो आपको नेशनल साइबर क्राइम पे जाके अपनी कंप्लेंट लॉगिन करवानी है, जिसका Contact नंबर है one double five two six zero. उसके अलावा आप उनकी वेबसाइट पे भी लॉगिन करके अपनी कंप्लेंट रजिस्टर करवा सकते हो, बट कंप्लेंट आपको तीन दिन के अंदर ही करवानी चाहिए, तभी आपके पैसे आपको रिटर्न हो जाएंगे। उसके बाद आप उसकी कंप्लेंट जाके नियरेस्ट पुलिस स्टेशन में भी करवा सकते हो या आपके आसपास जो भी साइबर सिक्योरिटी के रिलेटेड जो पुलिस स्टेशन है वहाँ पे भी जाके कंप्लेंट लॉगिन करवा सकते हो। उसके बाद जो अपनी कंप्लेंट करवानी होती है वो कंप्लेंट आपको बैंक में सबमिट करवानी होती है। बैंक में कंप्लेंट करवाने के लिए या फिर आप ईमेल से कंप्लेंट करवा सकते हो। ईमेल कंप्लेंट करवाने का सबसे बड़ा बेनिफिट यही होता है कि वो जो कंप्लेंट होती है वो सीधा बैंक के मेन हेड ऑफिस में जाती है। वो डिस्ट्रिक्ट हेड ऑफिस नहीं होगा, जो आपके बैंक का मेन होगा, जैसे मुंबई में है कहीं पे या फिर कहीं और, तो वहाँ पे कंप्लेंट वो डायरेक्टली जाती है। बैंक या ब्रांच ऑफिस में आप जब जाते हो ना तो वहाँ पे मतलब इतना रिस्पॉन्स अच्छा नहीं मिलता है। मैं लिटरली बता रहा हूँ, किसी भी बैंक के आप ऑफिस में चले जाओ, हेड ऑफिस में चले जाओ, इतना अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिलेगा। बट अगर आप ईमेल में कंप्लेंट करवाओगे तो वहाँ का रिस्पॉन्स काफ़ी ज़्यादा बेटर मैंने खुद देखा है। और वो कंप्लेंट आपको बैंक में रजिस्टर करवानी होती है, उसके साथ आपको एक एफआईआर भी लगानी होती है जो कॉपी होती है आपके पास। अब एफआईआर अटैच करना क्यों ज़रूरी होता है? मान लो कि अब मैं ही हूँ, मैं ही किसी को पैसे ट्रांसफ़र करके बाद में बोलूँ कि मेरे साथ Fraud हो गया और मैं बैंक को कंप्लेंट भेज दूँ और उस तरह पैसे मंगवा लूँ, तो इस तरह नहीं होना चाहिए। इसलिए वहाँ पे आपको जो अपनी एफआईआर की कॉपी भी अटैच करनी पड़ेगी, वो भी आपको भेजनी पड़ेगी। और ये सब करने के बाद बैंक इन चीज़ों को वेरीफाई करेगा कि आपके साथ रियल में Fraud हुआ है। अगर आपके साथ रियल में Fraud होगा तो जो आपके पैसे हैं वो आपको दस दिनों में वापस मिल जाएंगे। तो गाइस एक चीज़ आपने और माइंड में रखनी है जो कि इस गाइडलाइन के अकॉर्डिंग है कि जो आपकी कंप्लेंट होनी चाहिए वो आपकी कंप्लेंट अनऑथराइज ट्रांजेक्शन के बारे में होनी चाहिए। अब अनऑथराइज ट्रांजेक्शन वो ट्रांजेक्शन होती है जो कि आपकी तरफ से नहीं की गई है, उसमें आपका कोई भी इन्वॉल्वमेंट नहीं है। मान लो कि आपने किसी को पैसे ट्रांसफ़र नहीं किया, आपने कुछ भी नहीं बताया, किसी ने स्पैमिंग करके, क्लोन करके या किसी भी धोखाधड़ी से आपके पैसे निकाल लिए, तो उस केस में आपके पैसे रिटर्न हो जाएंगे। बट इन केस आपने खुद अपनी मर्जी से पैसे ट्रांसफ़र किए, खुद ही कुछ ओटीपी डाल दिया या फिर खुद ही आपने अपना यूपीआई पिन डाल दिया, तो उस केस में आपके पैसे रिटर्न नहीं होंगे। तो ये चीज़ माइंड में रखना, अगर आपके पैसे अनऑथराइज ट्रांजेक्शन के थ्रू गए हैं तो वो पैसे आपको रिटर्न हो जाएंगे, वो पैसे आपको रिफंड हो जाएंगे। तो कैसी लगी ये इन्फॉर्मेशन मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपको ये video पसंद आई तो लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल पे न्यू हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट किसी और video में, तब तक के लिए गुड बाय।